नमस्कार, सिटी पोस्ट के इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं shrikant pratyush. आपको पता है कि लोक आस्था का महान पर्व है छठ और बिहार में बड़े धूमधाम के साथ इस पर्व को मनाया जाता है। सूर्यदेव की आराधना का ये पर्व है और पटना में गंगा की घाटों पर अद्भुत नज़ारा होता है। लेकिन मैं आपको पटना के गर्दनीबाग इलाके का एक कच्ची तालाब का नज़ारा दिखाऊंगा, जहां पर हर साल छठ पूजा होती है बड़े धूमधाम के साथ। और ख़ास बात यह है कि ये तालाब बहुत साफ सुंदर है। यहाँ के लोगों ने, यहाँ के वार्ड पार्षद ने मिलकर के इस तालाब का जीर्णोद्धार किया है। और सबसे अहम बात कि जिस सूर्यदेव की उपासना का पर्व है, उनका मंदिर है यहाँ पर। तो सूर्य उपासना के लिए इससे बढ़िया कोई जगह हो ही नहीं सकती है। तो छठ पूजा में यहाँ पर लाखों की भीड़ जुटती है। लोग यहाँ पर सूर्य मंदिर के किनारे तालाब के पास बैठकर छठ पूजा का अनुष्ठान करते हैं। तो आप देख रहे हैं श्री सूर्य नारायण मंदिर, ये कच्ची तालाब गर्दनी बाग पटना का मंदिर है। यहाँ पर गौरी गणेश भी हैं और तालाब की एक तस्वीर आपको दिखा दूं कि पटना में शायद ही कहीं आपको इस तरह का साफ सुथरा तालाब मिलेगा। वैसे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अपने जल जीवन हरियाली यात्रा के दौरान हर जगह जा रहे हैं, जिला जिला में जा रहे हैं और पुराने जो तालाब हैं जो खत्म होने के कगार पर थे, उनका जीर्णोद्धार हो रहा है। तो उनका हरियाली कार्यक्रम जरूर देखना चाहिए आपको, क्योंकि उससे आपको पता चलेगा कि किस तरह से हमारा जीवन पूरी तरह से जल पर आधारित है, पर्यावरण पर आधारित है। और इसी बात को अपनी यात्रा के दौरान वो समझा रहे हैं। जहाँ भी जाते हैं एक तालाब का जीर्णोद्धार होता है, वहाँ एक कुआं खुदवाते हैं, वृक्ष रोपण होता है और सौर ऊर्जा का प्लांट लगता है। यानी किस तरह से प्रकृति ने हमारे लिए सब व्यवस्था करके रखा है, बिजली, पानी, हवा, सब कुछ। तो जो व्यवस्था सरकार नहीं दे सकती, सरकार बिजली तो दे सकती है लेकिन सरकार पानी नहीं दे सकती, सरकार हवा नहीं दे सकती, ये प्रकृति से ही हमें मिलता है। लेकिन आज हम उसी प्रकृति के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जो ये जल जीवन हरियाली यात्रा है, उससे सबक लेना चाहिए और पटना के इस कच्ची तालाब में आकर देखना चाहिए कि किस तरह से एक तालाब की वजह से ये इलाका इतना सुंदर हो गया है। इस तालाब की वजह से इस इलाके का पर्यावरण बदल गया है, इस इलाके की तस्वीर बदल गई है। तो आप छठ पूजा का अनुष्ठान करते हैं तो पहले से यहाँ पर आइए, देखिए सूर्यदेव का मंदिर है यहाँ पर। यहाँ से ज़्यादा बढ़िया मुझे लगता है कि छठ व्रत के लिए कोई जगह नहीं हो सकता है। पहले ये तालाब बहुत गंदा था, इसका अस्तित्व मिटने वाला था, लेकिन स्थानीय लोगों के प्रयास से, वार्ड पार्षद की कोशिश से इसका जीर्णोद्धार हुआ है। क्या ये तालाब की हालत पहले कैसी थी और अब कैसी?
हम पहले वार्ड काउंसलर नहीं थे, इसके लिए बहुत बहुत गंदा था। 2012 से हम लोग जीत, हम जीत के पत्नी पहले आई, उसी समय से हम लोग को साफ सफाई जीर्णोद्धार कराने के लिए हम लोग काम किए। और 2013 में हम लोग मंदिर बनाने का यहाँ पर काम किए कि कम से कम सफाई जिस तरह का मंदिर साफ है उसी तरह का तालाब भी साफ होना चाहिए। हम मन मन में ठान लिए थे किसी तरह के पूरे पटना में पटना में इस तरह का तालाब नहीं होगा।
आप बताइए, यहाँ छठ पूजा कितने बड़े धूमधाम से होता है?
यहाँ करीब पचास से हम साठ के आसपास हज़ार आदमी यहाँ जुटते हैं छठ पूजा में, चैती और ये जो है दोनों छठ पूजा में। और इसमें लोग यहाँ गंगा जी का जो माहौल होता है वो माहौल हो गया यहाँ। मतलब यहाँ के बहुत बड़े लोग जागरण वगैरह होता है, मतलब दूर दूर से लोग आके अब देखने आते हैं सारे।
तो देखिए, पहले यही तालाब गंदगी का पर्याय बन गया था, यहाँ गंदगी का आलम था, लेकिन अब ये तालाब साफ सुथरा हो चुका है और इस इलाके की तस्वीर बदल चुकी है। इस तालाब के साफ सुथरा होने से इस इलाके की तस्वीर कितनी बदली है?
काफ़ी बदली है सर। हम लोग जब इधर से, जब तालाब गंदा था इधर से लोग गुजर नहीं पाते थे, बदबू आती थी, लोग गाय भैंस मर जाती थी इसमें फेंक देते थे, मूर्तियाँ उठा के फेंक देते थे, घर के जितने पूजा पाठ होते सारे सामान फेंक देते थे। इन सारे चीज़ों को हम लोग लोगों से समझा बुझा कर ठीक किया। और हमारे वार्ड पार्षद खासकर भाई जयप्रकाश जी ने लगातार चार बजे भोर में, तीन बजे भोर में लोगों को बैठा के समझाने का काम किया कि हम लोग तालाब है इसको गंदा ना किया जाए, इसके लिए अलग हम कूड़ादान बनाते हैं, आप वहाँ फेंकिए, हम वहाँ से गाड़ी के माध्यम से हम जगह जगह भिजवाने का काम करेंगे। लोगों ने समझा और काफ़ी लोग इस मोहल्ला के लिए तो रात में कम से कम दस बजे रात में लेडीज लड़कियां यहाँ बैठे रहती है, बड़े बड़े बुजुर्ग सब लोग सुबह आइएगा तो सर यहाँ योगा करते रहते हैं, टहलते रहते हैं।
तो ये हॉट स्पॉट बन गया है गर्दनी बाग का ये तालाब, कच्ची तालाब। जी हाँ, ये तालाब पहले कचरा कूड़ा फेंकने का जगह था। यहीं पर लोग अपने घर का कूड़ा कचरा फेंकते थे, पूजा की सामग्री फेंकते थे और तालाब का अस्तित्व खतरे में पड़ गया था। लेकिन स्थानीय लोगों के प्रयास से, सहयोग से, जन जागरूकता के जरिए इस तालाब का जीर्णोद्धार किया गया है और वाकई आज ये तालाब इतना खूबसूरत है, मुझे नहीं लगता है कि पटना में इतना खूबसूरत कोई तालाब होगा। तो राजधानी पटना के लोगों ने जो पहल की है, मुझे लगता है कि हर गांव, देहात, कस्बे के लोगों को अपने गांव के तालाब को बचाने के लिए आगे आना चाहिए, क्योंकि सरकारी स्तर पर प्रयास जो भी होगा वो नकाफी होगा जब तक हम आम लोग आगे नहीं आएंगे। आपका सहयोग समर्थन लगातार सिटी पोस्ट को मिल रहा है। आपके इलाके में भी इस तरह का कोई साफ सुंदर तालाब हो तो हमें जरूर तस्वीर भेजिए, हम उस बारे में भी लोगों को बताएंगे।